लेडिस न्यूज के लिए सब्स्राइब करें और न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमस्कार मित्रों कैसे हैं आप सब मित्रों जन्म के साथ ही मिर्ट्यू तै हो जाती है किसी ने कहा है कि सब को सांसें गिन कर मिलती है धार्मिक और पुरानिक सास्त्रों के अनुसार जब कोई बालक माता की गर में प्रवेश करता है तो उसी के साथ ही उसका भाग्य, जीवन और मिर्त्यू निर्धारित हो जाती है अनेक गुड रहस्यों से परदा उठाते हुए हमारे ग्रंथों ने मिर्त्यू के रहस्य से भी परदा उठाया है सास्त्रों के अनुसार विधाता के द्वारा आयू, कर्म, धन संपत्ती, सास्त्रों का ज्यान और मिर्त्यू इन सब का निर्धारन माता के गर्ब के समय ही हो जाता है गर्भावस्था की अवधी में ही बालक की मिरत्यू और आईउ दोनों तै हो जाते हैं जन्म लेने के बाद बालक अपने जीवन में क्या बनेगा, क्या करेगा, किसे शेतर को अपना करियर बनाएगा यह भी माता के गर्ब में ही सुनिश्चित हो जाता है जातक को जीवन में मिलने वाली धन्सम पत्य की मात्रा भी उसी समय निश्चित हो जाती है बालक कितना विद्वान होगा, बुद्धिमान होगा और उसका सेक्षिक स्तर क्या रहेगा यह भी गर्ब में ही तैह हो जाता है इन सभी के साथ तैह हो जाता है बालक की मृत्यू का दिन स्वर्समरागी लता मंगेशगर जी आज कल ऐस्वस्त चल रही है आईए देखते हैं कि उनकी आयू उनकी कुनली क्या कहती है उनका जनम हुआ 28 सितंबर 1929 इंदौर मधफर्देश में लताजी की कुनली के नुसार उनका मिथुन लगन है और करक राशी है कुनली के दूसरे भाव पर चंद्रमा तीसरे में शोकर चतुर्थ में बुद्ध और शोकर पंचम भाव में केतु मंगल साथ में है सबतम भाव में शनी अकेले है एक आदस में राहु है दौद आदस में गुरू है भरतमान में नकी कुनली में गुरू महादाशा में बुद्ध की अंतरदशा चल रही है और आयू भाव हम अस्टम पर से देखते हैं तो अस्टम पर सब्तमेश गुरू की नवी द्रश्टी शुब अशिरवाद स्वरू बनी हुई है तीसरा भाव जो की अस्टम से अस्टम है इस भाव पर एक शुब ग्रह शुक्र इस्थित है आयू कारग ग्रह नौमेश होकर सब्तम भाव में है ये सबी योग इनकी आयू में व्रद्धी कर रहे हैं अगस्त 2019 से लेकर नुवंबर 2019 के मद्धे की अंतरदशा गुरू ग्रह की है मारकेश गुरू 12 भाव में मंगल के नक्षतर में है और मंगल इस लगन के लिए रोगेश होते हैं इस समय इनकी आयू पर कष्ट बने हुए हैं सावधानी रखना अच्छा रहेगा धन्यवाद मित्रों